तो हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम करने वाले क्रिसमस स्पेशल photo editing बिल्कुल ही इजी स्टेप में। अगर आपको भी ऐसी photo editing करनी है तो वीडियो को एंड तक जरूर देख। तो देरी ना करते हुए शुरू करते।
तो दोस्तों हमने Picsart ऐप में बैकग्राउंड को ओपन कर लिया है। बैकग्राउंड ओपन हो जाने के बाद हम चलते हैं ऐड फोटो पे। ऐड फोटो में आ जाने के बाद हम इस वाली मॉडल की PNG को ऐड कर देंगे। मॉडल की PNG add हो जाने के बाद हम थोड़ा इसे बढ़ा लेंगे एंड अच्छे से एडजस्ट कर देंगे। मॉडल की PNG अच्छे से एडजस्ट हो जाने के बाद हम जाएंगे शैडो में। शैडो में आ जाने के बाद हमें इस मॉडल की PNG की शैडो बना लेना है एंड एडजस्ट में जाने के बाद हम इसकी थोड़ी ओपेसिटी कम कर देंगे एंड ब्लर भी थोड़ा कम कर देंगे। एंड ए हो जाने के बाद हम करेंगे डन। डन हो जाने के बाद हम फिर से चलेंगे ऐड फोटो में। ऐड फोटो में आ जाने के बाद हम इस बार इस वाली लाइट PNG को ऐड कर देंगे। लाइट PNG add हो जाने के बाद हम इसको थोड़ा बड़ा कर देंगे। बड़ा हो जाने के बाद हम चलेंगे ब्लेंड पर। ब्लेंड पर आ जाने के बाद हम कर देंगे इसे स्क्रीन। स्क्रीन हो जाने के बाद हम इसको लेफ्ट साइड में लेके थोड़ा लेफ्ट साइड में लेके इसको थोड़ा बाहर की तरफ ले जाएंगे एंड इसकी थोड़ी ओपेसिटी कम कर देंगे। ओपेसिटी कम कर देने के बाद हम कर देंगे डन। ये हो जाने के बाद हम एक बार फिर से चलते हैं ऐड फोटो पे। ऐड फोटो में आ जाने के बाद हम इस स्नोफॉल वाली PNG को ऐड कर देंगे। स्नोफॉल वाली PNG add हो जाने के बाद हम इसको थोड़ा बड़ा कर देंगे। ये हो जाने के बाद हम इरेज वाले टूल में क्लिक करेंगे एंड इरेज वाला ब्रश मॉडल पे मार देंगे। इस फेस पे थोड़ा स्नोफॉल ज़्यादा हो गया है, इसे थोड़ा इरेज कर देंगे। एंड इस ब्रश वाले टूल पे जाने के बाद इसकी हार्डनेस 50 तक कर देंगे एंड थोड़ा इसे नीचे नीचे से मार देंगे। ये हो जाने के बाद थोड़ा हेयर पे भी मार देंगे।
ये हो जाने के बाद राइट पर क्लिक कर देंगे। राइट पर क्लिक कर जाने देने के बाद हम कर देंगे इसे डन। ये हो जाने के बाद हम करेंगे इस फोटो को सेव। फोटो सेव हो जाने के बाद हम इस फोटो को लाइटरूम में ओपन करेंगे। चलते हैं लाइटरूम में। तो दोस्तों हमने लाइटरूम में फ़ोटो ओपन कर लिए। फ़ोटो ओपन हो जाने के बाद हम चलते हैं लाइट्स में। लाइट्स में आ जाने के बाद हम एक्सपोजर को थोड़ा कम कर देंगे एंड कॉन्ट्रास्ट को थोड़ा बढ़ा देंगे एंड हाईलाइट को थोड़ा कम कर देंगे एंड ब्लैक को भी कम कर देंगे। ये हो जाने के बाद हम चलते हैं कलर में। कलर में आ जाने के बाद हम वाइब्रेंस को थोड़ा बढ़ा देंगे एंड सैचुरेशन को भी बढ़ा देंगे एंड फिर चलते हैं हम मिक्स में। मिक्स में आ जाने के बाद हम दूसरे वाले कलर में जाएंगे एंड इसकी व्यू को बढ़ा देंगे एंड लुमिनेंस भी बढ़ा देंगे। हम फिर चलते हैं पांचवें वाले कलर में। पांचवें वाले कलर में आ जाने के बाद हम इसकी व्यू शो कर देंगे एंड इसकी सैचुरेशन को 20 तक ले जाएंगे एंड इसकी लुमिनेंस को कम कर देंगे। एंड फिर चलते हैं हम ब्लू वाले कलर में, यानी सातवें वाले कलर में। सातवें वाले कलर में आ जाने के बाद इसकी व्यू थोड़ा ह्यू को माइनस कर देंगे एंड सैचुरेशन को करीबन 30 तक ले जाएंगे, 30 या 32 रहने, एंड इसकी लुमिनेंस भी बढ़ा देंगे एंड फिर कर देंगे हम डन। ये हो जाने के बाद हम चलते हैं इफेक्ट्स में। इफेक्ट्स में आ जाने के बाद हम इसकी क्लियरिटी थोड़ा बढ़ा देंगे एंड विंटेज को थोड़ा कम कर देंगे। फिर चलते हैं हम डिटेल में। डिटेल में आ जाने के बाद हम इसकी शार्पिंग को बढ़ा देंगे लगभग 8 या 9 तक, यानी 2 10, कोई बात नहीं। फिर हम नॉइस रिडक्शन को बढ़ा देंगे। इसी के साथ कलर नॉइस भी बढ़ा देंगे।
तो हमारी फ़ोटो बस तैयार हो चुकी है। ये देखिए बिफोर एंड आफ्टर। फिर हम फ़ोटो को कर लेते हैं सेव। फ़ोटो सेव हो गई है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आ गई तो लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब भी करें। And thanks for watching. मिलते हैं अगली वीडियो में।